हेलो स्टुडेंट्स तो आज सुफेस टेंशन इस टॉपिक से कुछ स्टेंडर्ड रिजल्ट्स डिराइफ करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे रेडियस आफ इंटरफेस अफ डबल बबल ते एक स्टेंडर्ड रिजल्ट है और इसी तरह के कुछ और रिजर्ट्स भी आज हमको derive करने हैं तो इन सब रिजर्ट्स को इन आउटकम्स को फॉर्मूलों को आपको याद कर लेना चाहिए इन फैक्ट रट लेना चाहिए इनके रटे होने पर ही इन फॉर्मूलों पर बेस्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाने पर वो कम समय में आपसे करेक्ली बन पाएगा तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं formation of a double bubble की यह दो bubbles मैंने शोग कर रखे हैं 1 and 2 जिनके रेडिया ही हैं R1, R2 और बाहर याना outside pressure है P0 तो आपको याद आया होगा bubble में होती हैं दो free surfaces and excess pressure inside a bubble is 4T by R जिसमें T क्या है? उस liquid का surface tension जिसके bubbles बने हुए और R उस bubble की radius अब bubble 1 में अंदर pressure कितना होगा? तो वह होगा P0 plus 4T by R1 excess pressure कितना होगा? 4T by R1 तो अंदर pressure में लिखता हूँ P1 bubble 1 के अंदर pressure कितना होगा? outside pressure plus 4T by R1 यह है pressure inside the bubble 1 bubble 2 के अंदर pressure कितना होगा? बाहर pressure है P0 अंदर कितना होगा? अंदर excess में होगा 4T by R2 तो यह है pressure P2 is bubble के अंदर और P1 pressure है bubble 1 के अंदर जब ये दोनो bubbles contact में आते हैं when these two bubbles come in contact तो होता क्या है उनकी जो contact surface होती है उसे ही कहते है interface the interface gets distorted मतलब उसकी radius यह है वो interface जो मैंने orange से दिखाया हुआ है इसकी radius ना तो R1 होती है ना ही R2 होती है बलकि R1 R2 से कुछ अलग हो जाती है मतलब यह surface lightly distort हो जाती है और उसी की radius हमें find out करनी है अब bubble 2 के अंदर pressure कितना है वो है P2 और क्योंकि इसकी radius कम है यह smaller bubble तो R2 के कम होने पर P2 कैसा है P2 is greater than P1 मतलब जब यह दो bubbles contact में आते हैं तब pressure कहां से कहां काम करता है 2 से 1 की तरफ और 2 में pressure ज़्यादा होता है और हम जानते हैं concave side में pressure ज़्यादा होता है इसलिए यह interface अपना ऐसा shape assume करता है कि उसकी concave side 2 की तरफ हो अब इसकी radius को निकालने के लिए सिर्फ आपको करना यही है कि P2 जो इसके अंदर का pressure है वो कैसा है concave side में है और concave side में pressure ज़्यादा होता है जानते हैं P1 P2 के बराबर नहीं है बलकि P2 कैसा है P2 है P1 प्लस इस interface की radius यदि R है और surface tension यदि T है तो 4T by R यह relation हम को मिल जाएगा P2 क्योंकि यह smaller bubble है इसके अंदर जो कुछ pressure है वो इस P1 से जो 1 के अंदर का pressure है उससे कितना ज्यादा है इस interface की यदि radius R है यह जो surface है concave surface उसकी radius यदि R हो तो P1 प्लस 4T by R यह value है P2 का बस यहाँ पर value substitute कर लेनी है P2 is equal to P1 जब इन दोनों के equate करेंगे तो यह P0 तो cancel out हो जाने वाला है 4T by R2 यहाँ लिखना होगा is equal to यहाँ आएगा 4T by R1 उसे transpose कर लिया तो वह होगा 4T by R1 is equal to 4T by small r 4T भी common आकर cancel out हो जाएगा इदर LCM ले ले लेते हैं LCM आएगा R1 R2 यहाँ आएगा R1 minus R2 is equal to 1 by R और इस तरह से हमको R कितना मिला R मिला हमको R1 R2 मतलब दोनों radii का product upon R1 minus R2 मतलब larger radius minus smaller radius बस इस result को हमको बहुत अच्छे से याद रखना है R1 R2 उपर आएगा product नीचे आएगा difference और गलती नहीं करनी है याद रखेंगे larger minus smaller तो ज्यादा सोचने की भी जरूवत नहीं हूँपर product मीचे difference हमको मिल जाएगे interface की radius इस derivation को भले ही आप भूल जाए पर इस formula को बहुत अच्छे से याद रखना चाहिए अब ये दो objective type questions करेंगे पहला question if two soap bubbles of equal radius are coales then the radius of curvature of interface between the two bubbles will be तो यह है वो interface की radius are denominator 0 हो जाएगा क्योंकि radii बराबर है और इसके 0 होने पर interface की radius हो जाएगी infinite and option c is correct दूसरे question में two soap bubbles of radii r1 and r2 equal to 4 cm and 5 cm touching each other over a common surface s1 s2 as shown in the figure its radius will be फिर से यही formula लगाना है radius क्या दे रखे हैं 4 cm और 5 cm ऊपर product मतलब 20 और नीचे difference 5-4 याने 1 याने answer होगा 20 cm इस तरह इस formula को रट लेने में याद रखने में बुराई नहीं है